Marvel cinematic universe इतना फेमस हुआ कि बड़े बड़े प्रोडक्शन हाउसेस सोचे चलो यार अपना भी एक यूनिवर्स बना ही देते हैं। तो जैसे एम सी यू है जहां बहुत सारे सुपर हीरोज एक दूसरे की मूवीज में आते रहते हैं और एक ही यूनिवर्स में जी रहे हैं, वैसे ही monsterverse है जहां बहुत सारे मॉन्स्टर्स एक दूसरे की मूवी में आते रहते हैं और एक ही यूनिवर्स में जी रहे हैं। तो अगर आपको ये समझना है कि आखिर गॉडजिला और किंग कॉन्ग क्यों लड़ रहे हैं और इस लड़ाई तक ये लोग आखिर कैसे पहुंचे, तो ये वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा।
Don't angry me.
रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप होते हैं।
I'm just a stupid common man.
अब देखिए मॉन्स्टर्स monsterverse में बाबा आदम के जमाने से है, मतलब इतने पुराने कि ह्यूमन सिविलाइजेशन स्टार्ट तक नहीं हुआ था। तो मैं आपको वो फुल ऑन डिटेल हिस्ट्री नहीं बताकर डायरेक्ट आपको monsterverse के टाइमलाइन को समझाने की कोशिश करूंगा। और ये monsterverse का टाइमलाइन एम सी यू के टाइमलाइन की तरह डिफिकल्ट नहीं है, क्योंकि इस monsterverse में सिर्फ तीन मूवीज आए हैं अभी तक, जिसमें Godzilla versus Kong fourth movie होगी। और ये यूनिवर्स स्टार्ट हुआ था दो हज़ार चौदह की गॉडजिला से, फिर आई दो हज़ार सत्रह की Kong Skull Island and then दो हज़ार उन्नीस की गॉडजिला किंग ऑफ मॉन्स्टर्स। लेकिन अगर एक्चुअल टाइमलाइन की बात की जाए तो पहले आएगी कॉन्ग स्कल आइलैंड जो नाइनटीन सेवेंटी थ्री के एरा में बेस्ड है, फिर आएगी गॉडजिला जो दो हज़ार चौदह पे बेस्ड है and then Godzilla King of Monsters जो दो हज़ार उन्नीस पे बेस्ड है। दो हज़ार चौदह की गॉडजिला में यह दिखाया गया कि गॉडजिला नाइनटीन फिफ्टीज़ के एक न्यूक्लियर टेस्ट का रिजल्ट है जो बहुत जमाने तक हाइबरनेशन में था, और इस मूवी में दुनिया को एक नए टाइप के मॉन्स्टर से थ्रेट था और वो है MUTOs, massive unidentified terrestrial organisms, जो बेसिकली मॉन्स्टर साइज के इंसेक्ट्स हैं और मैन मेड रेडिएशंस उनका खाना है जिसपे वो सर्वाइव करते हैं। अब इस मूवी में मोनार्क को भी इंट्रोड्यूस किया गया जो बेसिकली monsterverse का शील्ड है, और ये ठीक शील्ड की तरह ही एक सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन है जो ट्रैक करता है गॉडजिला और कॉन्ग जैसे मॉन्स्टर्स को। अब मोनार्क का प्लान ये था कि किसी तरह गॉडजिला और म्यूटोस को फंसाकर डिस्ट्रॉय किया जाए, लेकिन क्लाइमैक्स में गॉडजिला खुद म्यूटोस को मारकर गायब हो जाता है और फिर लोग अब गॉडजिला को अपना सेवियर मानने लगते हैं। फिर आई दो हज़ार सत्रह की कॉन्ग स्कल आइलैंड जो पर्सनली मेरा फेवरेट मूवी है इस monsterverse का। अब ये मूवी आई तो थी दो हज़ार चौदह की गॉडजिला के बाद, लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि इसका टाइमलाइन नाइनटीन सेवेंटी थ्री के वियतनाम वॉर के टाइम की है, तो बेसिकली ये गॉडजिला के पहले की कहानी है। अब इस मूवी से किंग कॉन्ग को फिर से इंट्रोड्यूस किया गया और इस बार वो अपने ही आइलैंड में रहता है जहां का वो किंग है।
He's God on the island.
And इस मूवी में आपको Nick Fury, Loki and Captain Marvel तक दिखेंगे, लेकिन ऑब्वियसली एक कंप्लीटली डिफरेंट रोल्स में। और ये पार्ट मेरा फेवरेट इसलिए भी था क्योंकि इसमें बहुत सारे मॉन्स्टर्स को देखने को मिलता है, जिसके बारे में मैं आप लोगों को जल्दी से जल्दी ब्रीफ में बता देता हूँ। मूवी में स्कल क्रॉलर्स को इंट्रोड्यूस किया गया जो कि बहुत ही खूंखार रेप्टाइल्स है, मतलब इतने खूंखार कि भाई जैसे ही वो दिखे निकल लो भाई निकल लो वरना तुम गए। और ये स्कल क्रॉलर्स जमीन के अंदर रहते हैं हॉलो अर्थ थ्योरी के हिसाब से, और इस थ्योरी के बारे में आगे बात करेंगे। अब ये स्कल क्रॉलर सिर्फ एक ही नहीं है और इनफैक्ट इनका स्पेसिफिक नंबर्स तक नहीं बताया गया है, लेकिन ये दस से लेकर हजार तक हो सकते हैं जो हजारों साल से उस आइलैंड में कहर मचाए हुए हैं। फिर मूवी में स्कर बफेलो को इंट्रोड्यूस किया गया जो कि मॉन्स्टर साइज के बफेलोज हैं। फिर मदर लॉन्ग लेग्स को इंट्रोड्यूस किया गया जो मॉन्स्टर साइज के स्पाइडर्स है, जिसको मूवी में आर्मी वाले ने मार दिया था। फिर आए मायर स्क्विड्स जो सौ फीट लंबी ऑक्टोपस है।
जिसको कॉन्ग ने एक एपिक फाइट के बाद मारकर बेसिकली खा ही गया था। फिर साइको वल्चर्स को इंट्रोड्यूस किया गया जो जायंट बैट लाइक प्रेडेटर्स हैं। फिर आए स्पोर मैंटिस जो अराउंड पचास फीट के इंसेक्ट्स हैं जो पेड़ों के बीच छुपे रहते हैं। एंड लास्ट में आए लीफ विंग जो एक तरह से साइको वल्चर्स की तरह ही है, लेकिन उनसे साइज में थोड़े से छोटे हैं, लेकिन जब ये एक फ्लॉक में उड़ते हैं तो किसी भी इंसान को आराम से उठाकर ले जा सकते हैं। तो ये तो थे मॉन्स्टर्स। अब बात करते हैं हॉलो अर्थ थ्योरी के बारे में जो इसी पार्ट में मेंशन किया गया था और जो गॉडजिला वर्सेस कॉन्ग को समझने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। अब ये एक सिंपल सी थ्योरी है जहां ये मेंशन किया गया है कि अर्थ के बीचों बीच बहुत सारे टनल्स हैं जिसके थ्रू बहुत सारे मॉन्स्टर्स ट्रैवल करते हैं और कुछ कुछ जगह पे कभी भी नजर आ जाते हैं और इंसानों से छुपकर इस टनल के थ्रू ट्रैवल करते हैं। एंड I believe कि गॉडजिला वर्सेस कॉन्ग में हॉलो अर्थ थ्योरी को फिर से मेंशन किया जाएगा कि आखिर इतने सारे मॉन्स्टर्स इंसानों के साथ कैसे एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो भाई साहब एक अलग टनल है मॉन्स्टर्स के लिए। अब इस मूवी का पोस्ट क्रेडिट सीन बहुत ही इंपॉर्टेंट था क्योंकि यहाँ पे कॉन्ग और गॉडजिला का कनेक्शन बनने लगा, जहां कुछ केव पेंटिंग्स के थ्रू ये प्रेडिक्ट किया गया कि गॉडजिला, रोडन और मोथरा मिलकर किंग गिडोरा के साथ एक एपिक क्लैश करने वाले हैं, जो ले आता है इस monsterverse के थर्ड मूवी पे जो है गॉडजिला किंग ऑफ मॉन्स्टर्स। अब ये मूवी स्टार्ट तो होता है दो हज़ार चौदह में, लेकिन थोड़े ही देर में दो हज़ार उन्नीस में स्किप कर जाता है। तब तक सबको गॉडजिला एंड और भी टाइटन्स के एग्जिस्टेंस के बारे में पता चल चुका रहता है। इस मूवी में सत्रह मॉन्स्टर्स के नाम को रिवील किया गया है, सत्रह, लेकिन उनमें से तीन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है गिडोरा, मोथरा एंड रोडन। अब कुछ इको टेररिस्ट जो बेसिकली मोनार्क ऑर्गेनाइजेशन के साइंटिस्ट्स हैं, वो किंग गिडोरा को जगा देते हैं जो तीन सर वाला ड्रैगन है। <laughs> I mean क्या जरूरत है भाई, गेम ऑफ थ्रोन्स में खलीसी तीन तीन ड्रैगन लेके चल रही है और यहाँ एक ही ड्रैगन में तीन सर मुफ्त। <laughs> एनीवेज वो इको टेररिस्ट सिर्फ गिडोरा को ही नहीं, साथ साथ मोथरा एंड रोडन को भी जगाया। मोथरा को क्वीन ऑफ मॉन्स्टर्स भी कहा जाता है, जो बेसिकली मॉन्स्टर साइज की एक तितली है और इसका रिलेशनशिप गॉडजिला के साथ एक नॉर्मल इंसानी रिलेशनशिप जैसा है। कभी ये दोनों आपस में भिड़ जाते हैं और कभी ये दोनों टीम अप करते हैं, स्पेशली जब एक बहुत बड़ा खतरा हो, और इस मूवी में वो खतरा किंग गिडोरा था। अब रोडन एक उड़ने वाला स्पीशीज है जिसको टेरानोडॉन कहा जाता है और ये भी टीम अप करता है गॉडजिला और मोथरा के साथ किंग गिडोरा को मारने के लिए। लेकिन इस क्रीचर का एक ही प्रॉब्लम है और वो ये कि वो ना चाहते हुए भी सब कुछ डिस्ट्रॉय कर देता है अपने विंग के पावर से, जो हमेशा आग से जलता ही रहता है। अब रोडन, मोथरा और गॉडजिला मिलकर एक एपिक क्लैश करते हैं किंग गिडोरा के खिलाफ और उस क्लैश में गॉडजिला गिडोरा को मार देता है और बाकी सारे टाइटन्स गॉडजिला के सामने झुककर अपने ही वे में उसको अपना किंग एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब देखिए इस मूवी का असली विलन कोई भी मॉन्स्टर नहीं था, बल्कि Tywin Lannister Walter Charles Dance था, जो एलन जोना का रोल प्ले किए हैं और वो एक इको टेररिस्ट थे। क्योंकि पोस्ट क्रेडिट सीन में यह दिखाया गया कि वो किंग गिडोरा का एक कटा हुआ सर परचेज किया जिससे वो एक नया मॉन्स्टर क्रिएट कर सके, जो बेसिकली गॉडजिला वर्सेस कॉन्ग का असली विलन होगा, and that's none other than Mecha Godzilla. And honestly I can't wait to see Mecha Godzilla. In fact इस मूवी का सबसे एक्साइटिंग पार्ट था जब एंड क्रेडिट में फिर से केव पेंटिंग्स को दिखाया गया और इस बार गॉडजिला और कॉन्ग के बीच में एक एपिक क्लैश प्रेडिक्ट किया गया। तो गाइज ये था पूरा monsterverse जो I hope I hope मैं आपको अच्छे से समझा पाया। और अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और जिसको monsterverse समझने की जरूरत है उसके साथ ये वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा। एंड ऐसे ही और भी सिमिलर कंटेंट्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। तब तक के लिए मिलते हैं आपसे इंस्टा, फेसबुक एंड ट्विटर में या फिर मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys for watching.